हाय, सभी का स्वागत। आज एक Hindi कविता की चर्चा हम करेंगे, जिसका नाम है नीड का निर्माण, और इस कविता के कवि है हरिवंश राय बच्चन। आओ कवि के बारे में दो टुक जाने संक्षेप में। नाम है हरिवंश राय बच्चन, जन्म 1907 इलाहाबाद 27 नवंबर 1907। उनकी मृत्यु 18 जनवरी 2003 मुंबई में। भाषा अवधी और Hindi. उच्च शिक्षा इलाहाबाद, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय। जीवन साथी श्यामा, उनकी पत्नी श्यामा, पहली पत्नी श्यामा 1926 से 1936 तक। 1936 में उनकी मृत्यु हो गई श्यामा की। उनके बा-, उसके बाद पत्नी रही तेजी बच्चन। आओ कवि के बारे में, कवि के बारे में और कुछ जाने। कवि कुछ दिन हरिवंश राय बच्चन कुछ दिन इलाहाबाद में अंग्रेजी का अध्यापन किया, आकाशवाणी में काम किया, फिर विदेश विभाग में सलाहकार रहे भारत सरकार के। वे राज्यसभा के सदस्य भी रहे। कवि हरिवंश राय बच्चन अनेक कविताएं लिखे हैं, सभी का नाम बताना संभव नहीं। ये कविता संग्रह के मैं कुछ बता रहा हूँ। प्रमुख कृतियां हैं तेरा हार, मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश आदि आदि आदि। कथा क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड का निर्माण फिर फिर, और दो आत्मकथाएं भी हैं। दो चट्टानों के लिए 1968 में साहित्य अकादमी की ओर से उन्हें पुरस्कृत किया गया था। 1976 में उन्हें पद्म भूषण उपाधि से सम्मानित किया गया था। ये हो गया कवि का संक्षिप्त परिचय। आओ देखते हैं विषय नीड का निर्माण। नीड का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर फिर। वह उठी आंधी की नभ में छा गया सहसा अंधेरा, धूली धूसर बादलों ने भूमि को इस भांति घेरा। रात सा दिन हो गया, फिर रात आई और काली, लग रहा था अब न होगा इस निशा का फिर सवेरा। रात के उत्पात भय से भीत जन जन भीत कण कण, किंतु प्राची से उषा की मोहिनी मुस्कान फिर फिर।
आओ देखते हैं कठिन शब्द। प्रत्येक पद पढ़ाते समय मैं बताते रहूँगा, फिर भी देख लो। नीड का अर्थ है घोंसला, निर्माण बनाना, नेह का अर्थ है स्नेह, प्रेम, आह्वान का अर्थ है पुकार, बुलावा, आंधी का अर्थ है तूफ़ान, धूली धूसर का अर्थ है धूल से भरे हुए। तो निशा का अर्थ है रात, उत्पात भय यानी उपद्रव का डर, भीत का अर्थ है भय, जन जन का अर्थ है प्रत्येक व्यक्ति, प्राची का अर्थ है पूर्व दिशा, मोहिनी मुस्कान यानी मोहित करने वाली हँसी। आओ देखते हैं विषय को। नीड का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर फिर। नीड घोंसला बता दिया था, नेह का अर्थ है स्नेह, प्रेम, नीड पुंगलिंग शब्द है। देखो बच्चों, आंधी या तूफ़ान के कारण पक्षी का नीड या घोंसला बार बार उजड़ जाता है, फिर भी वो हार नहीं मानता, अपना नीड या घोंसला बनाने के बनाने में लग जाता है। ठीक उसी प्रकार मनुष्य भी घर में स्नेह है, प्रेम है, घर के प्रति सभी का एक आकर्षण है, एक लगाव है, एक चाव है, है। इसलिए चाहे मनुष्य हो या पक्षी हो या कोई भी जीव हो, अपना नीड या घर का निर्माण में लग जाते हैं। उसके बाद वह उठी आंधी की नप में छा गया सहसा अंधेरा, धूली धूसर बादलों ने भूमि को इस भांति घेरा। आंधी तूफान, धूली धूसर धूल से भरे हुए, बादल मेघ। देखो इसका अर्थ है वह उठा आंधी की नभ में, यानी आंधी के उठने पर आसमान में अंधेरा छा गया, धूल से भरे हुए बादलों ने धरती को चारों तरफ़ से घेर लिया। रात सा दिन हो गया, फिर रात आई और काली, दिन रात जैसा प्रतीत होने लगा। फिर रात आई और अपने साथ काली माँ को लेकर आई रात। को बच्चों, ये जो रात, रात का प्रति शब्द है निशा, रजनी, राका, लेकिन व्यवहार करते समय भिन्न भिन्न जगहों पर इनका व्यवहार किया जाता है। जो रात, रात काली माँ का प्रतीक है। लग रहा था अब न होगा इस निशा का फिर सवेरा। निशा का अर्थ भी रात है। फिर निशा जब रात गहरी होती है उसे हम निशा कहते हैं। निशा निस्तब्धता का प्रतीक है। रहा था अब न होगा इस निशा का फिर सवेरा।
इसका अर्थ है ऐसा लग रहा था जैसे कि इस रात की समाप्ति नहीं होगी। रात के उत्पात भय से भीत जन जन भीत कण कण। इसका अर्थ है इस भयानक रात्रि से सारा संसार भयभीत हो गया। का सारांश देखो, आंधी के उठने पर आसमान में अंधेरा छा गया। धूल से भरे हुए बादलों ने धरती को चारों तरफ से घेर लिया। दिन रात जैसा प्रतीत होने लगा। फिर रात आई और अपने साथ और भी कालिमा लेकर आई। ऐसा लग रहा था जैसे कि इस रात की समाप्त नहीं होगी, अर्थात जैसे कभी सवेरा होगा ही नहीं। इस भयानक रात्रि से सारा संसार भयभीत हो गया। देखो उसके बाद, किंतु प्राची से उषा की मोहिनी मुस्कान फिर फिर। देखो बच्चों, जिस प्रकार दुख के बाद सुख आता है, विनाश के बाद निर्माण होता है, प्रलय के बाद पुनः सृजन होता है, ठीक उसी प्रकार भयानक अंधेरी रात के बाद मुस्कुराती उषा के दर्शन होते हैं। जिस तरह रात कितनी भी अंधेरी क्यों न हो, सुबह होती है और सूरज की किरणें उस अंधकार को दूर कर देती है। ठीक उसी प्रकार मनुष्य का दुख जितना भी बड़ा क्यों न हो, वह एक न एक दिन दूर होगा, लेकिन उसके लिए हमें पुरुषार्थ करना होगा। देखो बच्चों, यह एक प्रतीकात्मक कविता है। चिड़िया के माध्यम कवि हमें अर्थात मनुष्य समाज को कुछ संदेश देना चाहते हैं। जीवन में चाहे लाखों मुसीबतें क्यों न आए, उसे उन्हें हम डटकर सामना करना होगा। आज इतना ही, धन्यवाद।